हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने education channel MAITREY EDUCATION HUB पे। हम ये जितने भी लेक्चर प्रिपेयर कर रहे हैं इनसे कहीं ना कहीं upsc में क्वेश्चन आने वाला है। यह मेरा दावा है कि कमिंग एग्जामिनेशन, चाहे वो prelims हो या mains हो, हमारे लेक्चर से ज़रूर क्वेश्चन आएंगे। तो प्लीज़ आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। आज जो है flora and fauna में ये लास्ट लेक्चर है flora and fauna में, not, not of environment lecture. Environment lecture अभी कंटिन्यू रहेगा। जो पहला है आज का स्पीसीज वो है olive ridley turtle. Olive ridley turtle काफ़ी न्यूज में रहा है, बहुत ज़्यादा न्यूज में रहता है ये, और हर एक साल जब इनकी नेस्टिंग होती है तो ये न्यूज़ में एकदम से आ जाता है। UPSC के लिए काफ़ी फेवरेबल टॉपिक है, आप जानते हैं इससे कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो प्लीज़ लेक्चर को ध्यान से समझें, ध्यान से सुनें ताकि आपको याद हो जाए यहीं का यहीं, और बार-बार आप फिर वीडियो देखें ताकि बार-बार आपका रिवीजन होता रहे। तो देखिए कि olive ridley turtle जो है इनकी IUCN status क्या है, वनरेबल है, जो कि सब्जेक्ट टू चेंज है। ये चेंजेज होते रहते हैं इनके पॉपुलेशन और इनकी जो एक्सटिंक्ट की जो पॉसिबिलिटी है उसके अनुसार आप जानते हैं कि ये, अ, जो स्टेटस है IUCN status वो उनको दिया जाता है। तो अभी जो स्टेटस है IUCN status इनका वो वनरेबल है। इनका जो नाम olive ridley turtle, इसके पीछे क्या कारण है, तो इनकी जो शेल है उसकी जो कलर है वो ओलिव ग्रीन कलर की होती है, ठीक है, इसी कारण इन्हें olive ridley turtle बोला जाता है। इनका जो नेस्टिंग जो है वो बहुत स्मॉल नंबर में अवेलेबल है पूरे इंटायर ग्लोब पे, बहुत कम जगहों पर ये अपनी नेस्टिंग करते हैं। इनकी हैबिटेट और distribution की बात करें तो distribution में सबसे पहले देखते हैं तो ये वार्म वाटर ऑफ पैसिफिक और इंडियन ओशन में ये पाए जाते हैं। अब इंडियन ओशन में कहाँ कहाँ आपको मिलेगा, तो इंडिया, इंडिया के पास Arabia, Japan, Micronesia, Micronesia south to South Africa, फिर ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड। आप ये मैप पर आप देख सकते हैं। आप जब भी, अ, ऐसा कुछ को स्टडी करें तो अपने साथ मैप ज़रूर रखें, एटलस ज़रूर रखें, ताकि आपको पता चले कि हाँ कौन से रीजन में ये पाया जाता है। नेक्स्ट अटलांटिक ओशन की बात करें तो अटलांटिक ओशन, ओशन में जो कि ये साउथ अफ्रीका का जो वेस्ट साइड है यहाँ पर आपको इनका distribution देखने को मिलेगा, वहाँ पर ये पाए जाते हैं। Coast of the northern Brazil, तो जो नॉर्दर्न ब्राज़ील है, ठीक है, तो ये जो नॉर्दर्न ब्राज़ील है वहाँ पर भी आपको ये देखने को मिलता है। सुरीनेम, गुयाना, फ्रेंच गुयाना और वेनेजुएला, तो यहाँ यहाँ इनका distribution है अटलांटिक ओशन के पास। कैरेबियन सी में भी इनका distribution है और आयरिश सी में भी इनका distribution है और भी अन्य जगहों पर है। तो ये काफ़ी पूरे ग्लोबल, ग्लोबली ये डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। ऐसा नहीं है कि ये खास ही, अ, कंट्री में इनका distribution है, बाकी जगहों पर नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये याद रखें। characteristics इनका, तो ये अपने एक खास तरह के नेस्टिंग के लिए ये जाने जाते हैं जिसका नाम है अरीबड़ा। ये टर्मिनोलॉजी आप याद रखें, काफ़ी न्यूज में रहा है।
फीमेल जो हैं वो जहाँ से उनकी हैचिंग हुई है वहाँ पर ही वो वापस लौटती हैं जब उनका एक समय आ जाता है, जब वो एडल्ट पीरियड में आ जाती हैं और एग लेज करने के उस सिचुएशन में आ जाती हैं, तो वो अपनी जो अंडा देने वहीं पे आती हैं जहाँ से वो हैचिंग के द्वारा उनकी उत्पत्ति हुई थी। तो ये जो है female return to the same beach from where they hatched to lay their eggs, यानी कि इनकी मेमोरी देखिए कितनी शार्प है। नेस्टिंग इन इंडिया, इंडिया में नेस्टिंग कहाँ कहाँ है, तो मेन जो है वो है गहिरमाथा जो कि उड़ीसा में है, और ये one of the largest nesting site है Olive ridley turtle का। और बाकी जो सेकेंड एंड थर्ड नंबर पे कौन कौन से हैं, मैक्सिको एंड कोस्टा रिका, ठीक है। और कहाँ पर है ये इंडिया में, तो अलॉन्ग द कोरोमंडल कोस्ट, पूरे कोरोमंडल कोस्ट पर आपको विशाखापत्तनम में भी आप इसको नेस्टिंग आपको दिखाई देगा Olive ridley turtle का। The Gahirmatha beach is the part of, किसका पार्ट है ये गहिरमाथा बीच, तो ये भीतरकनिका जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसी का ये पार्ट है, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। इनकी जो status है वो क्या है कि डब्ल्यू पी ए यानी कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल वन में प्रोटेक्टेड है, यानी कि आपको पता चल गया होगा कि हाईली प्रोटेक्टेड है, इनकी पोचिंग पे बिल्कुल ही रोक है। ये कार्निवोरस होते हैं, जेली फिशेस एंड एग्स ये खाते हैं। और उनकी जो मेटिंग जो टाइम है वो लगभग जो पीरियड है मेटिंग का वो 40 टू 45 डेज यही है, ठीक है। इस अभी क्या है कि ये कैरेक्टरिस्टिक पर क्वेश्चन पूछने लगा है upsc. पिछले जो वर्ष था 2020 का prelims में आप देख सकते हैं कि जो, अ, जो, अ, एलिफेंट है उनके मेटिंग का ये पीरियड ये पूछा गया था, तो इसलिए हमने इसको भी शामिल कर दिया है। नेक्स्ट है salt water crocodile. Salt water crocodile की बात की जाए तो IUCN status इसका बिल्कुल लिस्ट कंसर्न है, यानी कि बहुत ज़्यादा तादाद में ये अवेलेबल है। इनका जो distribution आप देख सकते हैं मैप पर यहाँ पर कि ये पूरे थ्रू आउट द जो एशिया है, साउथ ईस्ट एशिया, वहाँ ये फैले हुए हैं, ठीक है। ये जो कोरोमंडल कोस्ट देख लें, श्रीलंका देख लें, या फिर जावा सुमात्रा जो इंडोनेशियन आइलैंड है वहाँ देख सकते हैं आप। जो ऑस्ट्रेलिया का जो नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट है, पूरा नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया है वहाँ पर है ये, और बाकी के भी जो आइलैंड्स हैं वहाँ पर ये डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। ये लार्जेस्ट रेप-, लिविंग रेप्टाइल है पूरे वर्ल्ड में, ये लिविंग रेप्टाइल में सबसे लार्जेस्ट रेप्टाइल है कौन, सी वाटर क्रोकोडाइल। नेक्स्ट है Kharai camel, ये भी काफ़ी न्यूज में था, पूछ सकता है और इसमें प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे भी गए हैं upsc की तरफ से। इनकी जो IUCN status है वो इंडेंजर्ड है, ठीक है। Kharai camel जो है वो उनका जो भोजन कौन बनता है, तो ये मैनग्रोव पर फीड ऑन करते हैं। मैनग्रोव फॉरेस्ट के बारे में हमने आपको बताया था कि मैनग्रोव्स क्या होते हैं, इसके बारे में डिटेल से हमने स्टडी की थी, ठीक है। और ये जो है कि, अ, इनकी जो ये स्विमिंग भी कर सकते हैं, फॉर द आवर्स ये स्विम, स्विम कर सकते हैं, घंटों तक ये स्विम कर सकते हैं। और एक इसे जो है एक यूनिक ब्रीड माना गया है, किसके द्वारा, जो आई सी ए आर है उनके द्वारा ये यूनिक ब्रीड माना गया है। ठीक है, Kharai camel is a unique breed of camel found only in Kutch region, सिर्फ ये कच्छ रीजन में पाए जाते हैं। They have the special ability to survive on both the dry land and the sea, ये दोनों पे सर्वाइव कर सकते हैं। ये इनके कैरेक्टरिस्टिक की हम बात कर रहे हैं। और अभी हमने बताया कि Kharai camel जो है was recognised as a as a separate breed in 2015 by I C A R, जो Indian council of agriculture research है उनके द्वारा ये रिकॉग्नाइज किया गया 2015 में एक सेपरेट ब्रीड के, के तौर पे। और ये जो डोमेस्टिकेशन की जाती है इनकी, इसी तौर पर upsc ने यूपीएससी prelims में एक क्वेश्चन बनाया था कि एक ऑप्शन उसमें ये भी था, आप जाकर देख सकते हैं कि Kharai camel can not be domesticated, तो वो ऑप्शन गलत था क्योंकि ये डोमेस्टिकेटेड किया जाता है और किस लिए किया जाता है, तो मिल्क के लिए। और ज़्यादातर जो कम्युनिटी है इसमें इन्वॉल्व है वो जाट कम्युनिटी है और राबड़ी कम्युनिटी है। ठीक है, उनकी जो, अ, मिल्क है वो एफ एस एस आई द्वारा और अमी-, अमूल के द्वारा इमेंस इम्पोर्टेंस इन द, अ, जो थेरापेटिक जो प्रॉपर्टी है इनकी, जैसे कि ये ऑस्टिसिज्म में काम आता है, टीबी में काम आता है, डायबिटीज़ जो पेशेंट है उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है और बहुत सारे टाइप्स ऑफ जो कैंसर हैं उनमें भी ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है इनका मिल्क। इनका जो threat है तो वही इनका जो threat क्या है, मैनग्रोव को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है फॉर द डेवलपमेंट पर्पस, तो डिस्ट्रक्शन ऑफ द मैनग्रोव, क्योंकि ये इनकी भोजन है मैनग्रोव, तो अगर ये डिस्ट्रॉय होंगे तो ये भी कहीं ना कहीं threat में आ जाएंगे। और सॉल्ट इंडस्ट्री के कारण, क्योंकि सॉल्ट इंडस्ट्रीज़ के कारण क्या होते हैं, इनको वे नहीं मिल पाता है ये अपने मैनग्रोव तक पहुंचने के लिए। ठीक है, तो अभी एक कोर्ट में भी केस गया था जिसमें बोला गया कि इनको एक वे प्रदान किया जाए ताकि ये मैनग्रोव तक पहुंच सके। ठीक है, नेक्स्ट है Star tortoise. Star tortoise इसलिए इसका नाम है, इसे इंडियन टॉर्टवाइज भी बोलते हैं क्योंकि इसके जो सेल जो है ना वहाँ पर आप देखेंगे कि स्टार टाइप का कुछ ऐसे बना होता है इनके सेल्स पे, जो भी इनका जो सेल है, ठीक है, ये जैसे कि टॉर्टवाइज हो गया तो ये, ये जो है स्टार टाइप का ऐसे बना होता है, इसलिए इसे Star tortoise बोलते हैं। इनकी जो IUCN status है वो वल्नरेबल है और अभी जो है 2019 में इनको अपग्रेड कर दिया गया है साइट्स के अपेंडिक्स 1 में। ठीक है, साइट्स कहने का मतलब अपेंडिक्स 1 में उन जानवरों को रखा जाता है जिनकी ट्रेड पर बिल्कुल ही पाबंदी है, ये बिना किसी लाइसेंस के आप ट्रेड कर ही नहीं सकते हैं। ट्रेड जो इंटर बॉर्डर जो ट्रेड होता है उस पर बिल्कुल प्रोहिबिशन है, अगर आप ऐसा करते पकड़े जाते हैं तो जो इंटरपोल होती है वहाँ की, वो आपको अच्छे से खातिरदारी कर देगी, ठीक है। distribution इनका कहाँ कहाँ है, तो they range from the India, ठीक है, except lower Bengal, lower Bengal में नहीं पाए जाते हैं, extending west to the Sindh province यानी कि पाकिस्तान और श्रीलंका, यहाँ यहाँ ये डिस्ट्रीब्यूटेड है। W P A again, W P A 1972 के शेड्यूल 4 में ये प्रिजर्व्ड हैं, प्रोटेक्टेड है, यानी कि इनकी जो अगर विद इन इंडिया अगर इनकी पोचिंग की जाती है तो उतनी ज़्यादा स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट या पेनल्टी नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये शेड्यूल 1 में नहीं है। threat क्या है, loss of habitat to agriculture और illegal harvesting for the pet trade, ठीक है, इसके कारण इनको threat है। अब यहाँ इसके अंतर्गत क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि UPSC प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं। कंसीडर द फ्लोइंग, पहला है ऑप्शन स्टार टॉर्टोइज, हमने इसके बारे में भी पढ़ाई की। मॉनिटर लिजार्ड आगे पढ़ाई करेंगे। पिग्मी हॉग, इसके बारे में हमने देखे हैं previous lecture में, जाके previous lecture देखें। और फोर्थ है spider monkey. क्वेश्चन है कि which of the above are the naturally found in India, और आपके सामने ऑप्शन है 1, 2 एंड 3, ठीक है, B 2 and 3, C option 1 and 4 and D option 1, 2, 3 and 4। तो कौन से इसमें सही है? तो देखिए इसमें जो सही ऑप्शन है वो आपका ए है, यानी कि 1 2 3, यानी कि star tortoise, monitor lizard and pygmy hog ही सिर्फ इंडिया में नेचुरली पाए जाते हैं। बाकी ये जो फोर्थ स्पीसीज है spider monkey, ये इंडिया में नेचुरली पाए नहीं जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है spider monkey, इनकी IUCN status critically endangered है। अभी हमने spider monkey के बारे में बात की, यहाँ पर ऑप्शन में था, उसके बारे में देख भी लेते हैं। IUCN status इनका क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। इनकी distribution मेनली जो है आप जो सेंट्रल अमेरिका और जो साउथ अमेरिका के जो नॉर्थ है वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो ये सेंट्रल अमेरिका और साउदर्न मैक्सिको, ठीक है, यहाँ पर, और यहाँ पे ब्राज़ील में ट्रॉपिकल फॉरेस्ट इनका हैबिटेट होता है और इनकी distribution आप देख सकते हैं। ये फ्रूट्स और नट्स खाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है मॉनिटर लिजार्ड। मॉनिटर लिजार्ड का जो distribution है आप ये ग्लोबली डिस्ट्रीब्यूटेड है, अफ्रीका में, अरब कंट्रीज में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, चाइना, और ये पूरे आप देख सकते हैं कि इंडोनेशियन आइलैंड्स है हो गया और ऑस्ट्रेलिया, ये सभी जगह ये डिस्ट्रीब्यूटेड है मॉनिटर लिजार्ड। मॉनिटर लिजार्ड आप देख सकते हैं, आपको कॉमनली ये अवेलेबल है, आप कहीं भी रास्ते पर आपको मिल सकता है, ठीक है। जो हार्मफुल नहीं होता, लेकिन इसकी बाइट जो होती है बहुत ख़तरनाक होती है, वेनमस नहीं होता ये, लेकिन लोग इसे देखते ही मार देते हैं। लोगों को में ये धारणा बन चुकी है कि ये वेनमस है, लेकिन ऐसा नहीं है। IUCN status इसका लीस्ट कंसर्न है, ठीक है।
सेवन, इससे पहले मैं एक मॉनिटर लिजार्ड के बारे में एक रोचक कहानी आपको बताना चाहूँगा कि जो पहले जो डाकू वगैरह जो होते थे, जो मतलब कि सेंधमारी करते थे, लोगों को रात में लूट लेते थे, घर में सेंधमारी कर देते थे, तो घर में ना चढ़ने के लिए ये मॉनिटर लिजार्ड का प्रयोग करते थे, क्योंकि मॉनिटर लिजार्ड के जो पंजे होते हैं वो बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं और वो स्लिप नहीं होता किसी भी सरफेस से, वो बहुत तेज़ पकड़ होती है सरफेस पर। तो ये क्या करते थे कि मॉनिटर लिजार्ड एक तो बहुत ज़्यादा मजबूत होता है, तो उनके पूंछ में या उनके पैर में रस्सी बांधकर उनको छोड़ देते थे दीवार पर, और वो जाता था दीवार पर चढ़कर और उनकी सहारे ये फिर क्या करते थे, दीवार पर चढ़कर और वहाँ पर लूट कर लेते थे। तो ये मॉनिटर लिजार्ड हिस्टोरिकल ऐसे ये यूज होता था। नेक्स्ट है चीता। चीता जो इंडिया से जो है, इंडियन जो टी-, चीता है, मैंने आपको पहले ही बताया था, ये इंस्टिंक्ट हो चुका है। और जो लास्ट जो मिला वो चंडीगढ़ में लास्ट था, वो डाइड हो चुका 1947 में ही। और जो डिक्लेरेशन एक्सटिंक्ट इंडिया से ये एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया 1952 में, ठीक है। लेकिन अब क्या है, इसकी री इंट्रोडक्शन की बात की जा रही है। कहाँ, फ्रॉम अफ्रीका, अफ्रीका से हम ला रहे हैं और कहाँ इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में। अब हमें ये जानना होगा कि कूनो नेशनल पार्क में ऐसी क्या खास बात है कि इनको वहाँ पे री इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। ऐसी कोई तो वजह होगी क्योंकि जो कूनो नेशनल पार्क को ही हमने चुना है। तो एक तो हो सकता है कि यहाँ पर जो वेदर कंडीशन जो है, इनकी जो हैबिटेट है वो, वो जो है सिमिलर होगी। और भी देख लेते हैं कूनो नेशनल पार्क के बारे में। The park spans across 261 square kilometre में ये फैला हुआ है and a part of Kuno wildlife sanctuary, इसी का पार्ट है Kuno national park. It has healthy population of chital यहाँ पर पाए जाते हैं, सांभर, नीलगाय, wild pig, chinkara and cattle. अब ये देख सकते हैं आप कि ये जो चीतल, सांभर, नीलगाय, वाइल्ड पिग, चिंकारा, कैटल्स, ये सारे क्या हैं, किसके, इसी के प्रे हैं, किसके, किसके शिकार हैं, ये चीता के शिकार हैं। चीता इन पे फीड ऑन करती हैं, तो यहाँ पर उसको पर्याप्त भोजन मिल जाएगा। दूसरी बात क्या है कि इसका कंपटीटर यहाँ पे ज़्यादा नहीं मिलेगा। कंपटीटर कहने का मतलब कि जो कार्निवोर्स होंगे वहाँ पर इनके कंपटीटर होंगे, competitor, competitor in the sense कि हंटिंग के लिए। तो यहाँ पे मेन कंपटीटर इनके कौन होंगे, लेपार्ड, और जो स्ट्रिप्ड हाइना है ये सिर्फ दो ही कंपटीटर है, तो ये इजीली सर्वाइव कर सकता है, इसलिए कूनो नेशनल पार्क को चुना गया, ठीक है। तो ये कुछ कारण है। अब चीता के बारे में जान लेते हैं। तो IUCN जो status है इसका वनरेबल है, ठीक है, अक्रॉस द वर्ल्ड में। Native to Africa and central Iran, ठीक है। Native आपको पता है कि Native species किसे कहते हैं, हमने फर्स्ट lecture में इसको डिस्कस किया था, ब्रॉडली डिस्कस किया था, आप जाकर इसे देख सकते हैं जो flora and fauna का जो फर्स्ट lecture है, यानी कि lecture नंबर 9 में। It is the fastest land animal, सबसे फास्ट दौड़ने वाला ये एनिमल है, ठीक है। लैंड एनिमल की बात की जा रही है। 80 टू 128 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है।
इनके जो तीन सोशल ग्रुप में ये जनरली रहते हैं, जो पहला है वो फीमेल एंड डियर कब्स, जो मादाएँ होती है अपने बच्चों के साथ। दूसरा जो मेल कोलिशन है, मेल का एक ग्रुप झुंड आपको दिखाई दे सकता है, और सोलिटरी मेल्स भी आपको एग्जिस्ट करते दिखाई देंगे, यानी कि ये अकेले भी रहना पसंद करते हैं। हैबिटेट इनका सवानाज है ना, अफ्रीका में आप जानते हैं सवानाज ग्रासलैंड पाए जाते हैं। Mountain range in the Sahara, hilly desert in the Iran, ये इनकी हैबिटेट है। threat इनका हैबिटेट लॉस और हंटिंग, ये इनका लिए threat है। नेक्स्ट है Himalayan quail. Himalayan quail की बात की जाए तो ये IUCN status इसका क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ये भी काफ़ी न्यूज़ में था। It is a medium size quail belonging to the pheasant family. ये फीजेंट क्या है तो एक तरह से पक्षी होती है जिसको आम भाषा में पंडुक वगैरह बोलते हैं, उन्हीं की फैमिली से ये बिलोंग करती है। ये जो है मेनली आपको उत्तराखंड मसूरी में ये पाया जाता है, ठीक है। वाइल्ड लाइफ मसूरी आपको याद होगा, कैसे नहीं याद होगा, यहीं तो आपको जाना है। Wild life protection act 1972 schedule 1 में ये प्रोटेक्टेड है। Native to India, found only in the mountains of the Uttarakhand in north west Himalaya, ठीक है, देख सकते हैं कि सिर्फ यहीं पाया जाता है। दे प्रीफर हाई अल्टीट्यूड, ये हाई अल्टीट्यूड पे रहते हैं, ज़्यादा ऊंचाई पे रहते हैं। नेक्स्ट है Siberian crane. Siberian crane क्या है, एक माइग्रेटरी बर्ड है, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह पर ये मौसम के अनुसार जाता है, क्लाइमेट के अनुसार। ये क्या है कि ठंड सर्दियों में क्या होता है कि ये ब्रीड करते हैं और ब्रीड करने के लिए ये साइबेरिया रसिया से हमारे जो राजस्थान में केवलादेव नेशनल पार्क है वहाँ पर आते हैं। और आपको मैंने बताया था कि केवलादेव नेशनल पार्क, पार्क जो है, जो वेटलैंड है वो रामसर साइट है, यानी कि ये प्रोटेक्टेड है रामसर साइट्स के अंतर्गत, ठीक है। और ये एक मॉन्ट्रियाक्स रिकॉर्ड में भी ये लिस्टेड है, यानी कि इनकी बहुत ज़्यादा डिग्रेडेशन हो चुकी है। अब ये डिग्रेडेशन के कारण क्या है, ये Siberian crane की जो तादाद है वो कम हो रही है, ठीक है। इनकी IUCN status इसलिए क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो गया है, ठीक है। आप ये देख सकते हैं जो कि अभी हमने बताया आपको, अभी हमने डिस्कस किया। और इनकी मेन वजह क्या है ये वेटलैंड की डिग्रेडेशन का, तो पेस्टिसाइड का जो पॉल्यूशन है उसके कारण ये वेटलैंड जो ड्रेनेज है वो डिग्रेड कर रहे हैं, और साथ-साथ हंटिंग के कारण भी इनकी पॉपुलेशन कम हो रही है। नेक्स्ट जो है वो है the Bengal florican. जो बंगाल फ्लोरिकन हमने बताया था पिछले लेक्चर में कि ये इंडियन बस्टर्ड, जो Great Indian Bustard का ही एक सब स्पीसीज होता है, a rare bustard species that is very well known for the mating dance, ठीक है, ये अपने मेटिंग डांस के लिए फेमस हैं। हैबिटेट इनका वही grassland, occasionally interspersed with the scrub lands. Distribution native to the three country में ही ये Native हैं। कौन कौन से? कंबोडिया, एक अपना भारत और नेपाल, ठीक है। इंडिया में आप कहाँ कहाँ ये देखने को मिलेगा, कौन? तो ये जो है बंगाल फ्लोरिकॉन सिर्फ बंगाल में ही नहीं है, बंगाल से आप कंफ्यूज नहीं होगे, होइएगा, यूपी, आसाम और अरुणाचल प्रदेश में भी ये देखने को मिलता है। इनकी जो IUCN status है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है।
नेक्स्ट है the forest owlet. Forest owlet एक, एक बार समझा जाता था कि ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, लेकिन इसको रीडिस्कवर किया गया 1997 में और इनकी जो हैबिटेट है वो ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट में ये रहना पसंद करते हैं। इनकी जो distribution है इंडिया में मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र स्टेट। और IUCN status इनका क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड, क्योंकि आपको पता है कि एक समय पर ये एक्सटिंक्ट माने जा चुके थे, यानी कि इनकी तादाद ज़्यादा नहीं होगी, इसीलिए IUCN status इनका क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये तो हो गया, हमने क्या देखा, फौनाज यानी कि एनिमल्स। आप देखते हैं Plant diversity in India, बहुत ही छोटा टॉपिक है। Invasive alien species के बारे में सबसे पहले हमें जानना है, जिसकी हमने बात जो lecture नंबर नाइन में, lecture नंबर नाइन में हमने विस्तार रूप से कर दी है। वही चीज़ें यहाँ पर मेंशन है। आप इसे स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं और समझने के लिए आप lecture नाइन जाकर उसके स्टार्टिंग में ही lecture नाइन में आपको invasive species और alien species देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पर आप जाके इसे एक बार रिवाइज कर लें। अब invasive species fauna में यानी कि प्लांट्स में, ये सॉरी फौना का मतलब क्या हुआ, एनिमल्स। तो एनिमल्स में invasive species इंडिया में कौन-कौन से हैं, तो कुछ हमने यहाँ पे एग्जांपल्स दे रखे हैं। पहला है लैप्टोसाइवे इनवासा, ये एक इंसेक्ट होता है जो कि तमिलनाडु में पाया जाता है। क्रेजी एंट्स, ये भी invasive species हैं, यानी alien species है, invasive है, यानी कि हमारे जो Native स्पीसीज के लिए ये निगेटिव इम्पैक्ट कर रहे हैं। Giant African snail, mynas, gold, gold fish, pigeon, gold fish news में था, याद रखिएगा। तो गोल्ड फिश क्या है, ये invasive fauna है। पिजन्स हैं, फिर डोंकीज हैं, हाउस गेको है और तिलापिया है। ठीक है, तो ये सब क्या है कि invasive fauna है। सब invasive alien flora भी देख लेते हैं इंडिया में, इससे भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। आपको पता होगा कि ये प्रोस्पी जुलिफेरा, इसके बारे में पूछा गया था कि ये किससे रिलेटेड है। ठीक है, उसके बाद फिर, अ, लैंटाना कैमरा है ना, इसके बारे में भी पूछा गया था UPSC prelims में। वाटर हाइनेथ, ये सारे जो हैं ये फ्लोरा क्या है कि invasive हैं, है ना। आप इसे ढंग से याद कर लें, अगर ये कुछ कुछ याद रहेंगे आपको तो एग्जामिनेशन में आपको आराम से ऑप्शन मार्क करने में आसानी होगी। तो ये रहा आज का lecture और ये हमारा समाप्त हो गया flora and fauna. ठीक है, नेक्स्ट lecture में हम, हम मैंने सोचा है कि बुद्धिज़्म एक जो टॉपिक है जो आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड है उसको बता दूं, क्योंकि जो कमिंग prelims है अब सिर्फ एक दो दिन बच गया है। अगर उसमें एक बार आप उसको सरसरी निगाहों से लेकर जाएंगे तो बुद्धिज़्म से दो से तीन क्वेश्चन ऑन एन एवरेज पूछे जाते हैं, तो आपका वो जो क्वेश्चन है वो सही हो जाएगा और कहीं ना कहीं आप लीड ले लेंगे दो तीन क्वेश्चन का। तो अगर आपको हमारी ये लेक्चर्स पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो है कमेंट बॉक्स में दें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। Thank you friends.